Welcome to IB technical classes. आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव है यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, उसके बारे में जो एग्ज़ाम प्रीवियस में आए हैं और वो जो पूछे जा सकते हैं। तो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव यहाँ पे है, in electrical discharge lamp light is produced by. Light किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है? हम लोग जानते हैं कि ये इस प्रकार का इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज लैंप होता है, यहाँ एनोड होता है, यहाँ कैथोड होता है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और बीच में यहाँ पे गैस भरे हुए रहते हैं। तो ये वाला जो गैस रहता है वो Hg रहेगा और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डिफरेंट डिफरेंट लैंप में यूज करते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जाएगा तो ये इलेक्ट्रॉन इस गैस पे कोलिजन होने के कारण, टक्कर होने के कारण ये गैस आयन में बन जाएगा Hg+। तो ये जो यहाँ पे लाइट प्रोड्यूस होता है वो इलेक्ट्रॉन के इमिशन के कारण नहीं होता है, ये होगा आयन के कारण। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ionization in a gas और वेपर। सेकेंड यहाँ पे है, second fluid is not used for. Fluid lighting का यूज किस में नहीं किया जाता है? तो उसमें ऑप्शन था एसेस्टिक प्रॉपर, एसेस्टिक के लिए, एडवर्टाइजिंग के लिए और फिर था इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए। तो इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जो भी फ्लूइड लाइटिंग होता है इस प्रकार से, आप लोग जानते होंगे ये वाला इस प्रकार से, तो ये वाला बहुत ही वाइड रेंज में ये फ्लूइड कर लाइट को फ्लूइड करने में इसका किया जाता है। जैसे में कोई स्मारक यहाँ पे हो गया, इस स्मारक पे लाइट हमको नाइट के लिए हमको लाइट इसको एडवर्टाइज करना है, उसको डेकोरेट करना है, तो उसके लिए यहाँ पे फ्लूइड लाइट का यूज होगा, मतलब कि बड़े पैमाने पर। लेकिन इंडस्ट्रियल पर्पस में क्या होगा? इंडस्ट्रियल पर्पस में एक मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए लाइट का यूज वहाँ पे यूज करेंगे, तो उसमें हम लोग फ्लूइड लाइटिंग का यूज नहीं करते हैं। अब आगे यहाँ पे है utilization factors depends upon. Utilization factor किस पर डिपेंड करेगा? स्पेस हाइट रेशियो पर डिपेंड करेगा। कैसे डिपेंड करेगा कि हम लोग जानते हैं कि जैसे में ये वाला दो गो बल्ब हो गया है, अब दोनों के बीच का डिस्टेंस जितना ज़्यादा हम लोग बढ़ाएंगे उतना मेरा यूटिलाइजेशन फैक्टर जो है वो क्या होगा, कमेगा ही, सॉरी बढ़ेगा ही। डिस्टेंस अगर घटाएंगे, डिस्टेंस दोनों को घटाएंगे, जितना ज़्यादा डिस्टेंस घटाएंगे यूटिलाइजेशन फैक्टर घटेगा। घटेगा क्यों? क्योंकि ये जो भी लाइट यहाँ पे आ रहा है ये ओवरलैप कर जाएगा, ये जितना ज़्यादा ओवरलैप करेगा उतना यूटिलाइजेशन फैक्टर मेरा घटेगा। तो यहाँ पे स्पेस हाइट रेशियो पे डिपेंड करेगा। उसी प्रकार है साइज और कलर पे भी डिपेंड करेगा। कलर किस प्रकार होना चाहिए? अगर रूम का कलर रूम का कलर अगर मेरा ब्लैक है तो वो जितना ज़्यादा वो एब्जॉर्ब कर लेगा और जितना ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा उतना यूटिलाइजेशन फैक्टर मेरा घटेगा। ये हो गया। उसी प्रकार है in immersion water heater the heat is transferred by convection. Immersion water heater किस प्रकार से होता है? ये वाला इस प्रकार से इमर्शन वाटर हीटर, ये वाला एक हो गया जो आउटर यहाँ पे चैम्बर हो गया जिसमें वाटर को गर्म करना है, ये वाला यहाँ पे फिलामेंट हो गया जिससे हम वाटर को हीट करते हैं, और ये वाला मेरा हो गया यहाँ से वाटर को निकालने के लिए, और ये वाला वाटर को यहाँ से एंटर करने के लिए ये वाला कूल वाटर हो गया और ये वाला हो गया हीटेड वाटर। तो इसमें क्या होता है कि जैसे यहाँ पे हम इलेक्ट्रिक सप्लाई यहाँ पे देते हैं, करंट फ्लो होता है, तो ये वाला हीट होगा, ये वाला जितना ज़्यादा हीट होगा उतना ज़्यादा मेरा वाटर हीट होगा। तो ये वाला जैसे जैसे ये वाला हॉट वाटर यहाँ पे जाएगा तो हॉट वाटर यहाँ सॉरी कूल वाटर यहाँ पे जाएगा तो ये हॉट होकर के ये कूल इधर चला जाएगा, मतलब कि यहाँ पे कन्वेक्शन हो रहा। कन्वेक्शन में क्या होता है कि जो इसके नज़दीक का एरिया है उस एरिया में गर्म वाटर दूसरे जगह चला जाएगा और यहाँ पे ठंडा वाटर फिर यहाँ पे स्थान ले लेगा, गर्म वाटर से हम यहाँ निकाल देंगे। तो यही आपका हो गया कन्वेक्शन। तो इमर्शन वाटर हीटर में कन्वेक्शन के थ्रू होता है। अब यहाँ पे है आर्क हीटिंग, जो फिफ्थ है arc heating. In arc heating electrode are made of, electrode किसके बना होता है? ग्रेफाइट का बना होता है। आर्क हीटिंग में क्या होता है? आर्क हीटिंग में हम लोग जानते हैं कि इस प्रकार के दो इलेक्ट्रोड होते हैं, दोनों को सबसे पहले बीच में कॉन्टैक्ट करते हैं और कॉन्टैक्ट जैसे ही यहाँ पे करेंगे और तुरंत इसको मतलब कि रिप्लेस करेंगे, थोड़ा सा फिर हटाएंगे, तो इसमें क्या होता है, दोनों के बीच आर्क जनरेट हो जाता है। ये वाला इस प्रकार से आर्क बनता है। तो ये वाला जो इलेक्ट्रोड यूज किया जाता है वो ग्रेफाइट का इसलिए क्योंकि ग्रेफाइट हम लोग जानते हैं कि इसका मोलिकुलर जो स्ट्रक्चर होता है वो बहुत ही सघन होता है। इस प्रकार से आप लोग जानते होंगे ये वाला बहुत ही सघन होता है मोलिकुलर स्ट्रक्चर, और सघन होने के कारण इसमें मटेरियल लॉस बहुत ही कम होता है। उसी प्रकार अगर कार्बन का कर देते हो तो ये वाला पॉइंटेड जैसा हो जाता है, ये वाला खोखला हो जाता है, ये पॉइंटेड हो जाता है। उसी प्रकार तो यहाँ पे हम ग्रेफाइट का यूज जनरली करते हैं। अब आगे यहाँ पे है dielectric loss is proportional to dielectric loss. Dielectric loss क्या होता है? इस प्रकार से जानते होंगे कि ये वाला दो प्लेट होता है, मेटल का प्लेट होता है, इसके बीच यहाँ पे सप्लाई दिया जाता है और ये दोनों के बीच में यहाँ पे एक कैपेसिटर फॉर्म होता है। यही इसी एरिया में हम लोग कोई डाइलेक्ट्रिक मटेरियल को रखते हैं और उसके द्वारा हम लोग लॉस जो भी हीट यहाँ पे उत्पन्न होता है हीट प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पे डाइलेक्ट्रिक प्रोपोर्शन किसके होता है? तो फ्रीक्वेंसी को होता है। यहाँ पे जो इसका फार्मूला यहाँ पे निकल करके आया है वो कितना है, P equal to V square into F, मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शन होगा फ्रीक्वेंसी का और वोल्टेज का स्क्वायर का। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि जो पावर लॉस होगा, पावर लॉस इन डाइलेक्ट्रिक, वो किसके प्रोपोर्शन होगा, तो वोल्टेज के स्क्वायर का प्रोपोर्शन होगा। फिर आगे हम इसमें देखते हैं आगे क्या है, आगे In induction heating the depth up to which current will penetrate is proportional to, जो करंट है कितना पेनिट्रेट करेगा। इंडक्शन हीटिंग में हम लोग क्या देखते हैं कि जैसे मैं मान ले रहे हैं कि ये मेरा कोर हो गया, ये मेरा कोर हो गया, इस पे मेरा वाइंडिंग लपेटा हुआ है और यहाँ पे हमको यहाँ पे कोई मटेरियल यहाँ पे ला दिए हैं और इसको हमको हीट करना है, तो इसका फ्लक्स कहाँ जाएगा, इसमें जाएगा। इस फ्लक्स के कारण इसमें क्या होगा, करंट फ्लो होगा। मान ले रहे हैं कि ये वाला मेरा मटेरियल है, इसमें करंट फ्लो हो रहा है, तो करंट जो फ्लो होगा उसके द्वारा जो भी हीट उत्पन्न होगा वो कितना डेप्थ तक करंट पेनिट्रेट कर सकता है, वो किस पे डिपेंड करेगा, तो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करेगा। फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड कहने का मतलब क्या है कि जितना ज़्यादा मेरा फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा उतना जो पेनिट्रेशन है वो घटेगा, मतलब कि फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो पेनिट्रेशन घटेगा। यही है यहाँ पे अंडर रूट, मतलब इन्वर्सली प्रोपोर्शन भी कह सकते हैं। अब यहाँ पे आगे यहाँ पे है resistance welding can not be used in, resistance welding का यूज्ड कहाँ नहीं किया जाता है, तो डाइलेक्ट्रिक हीटिंग में नहीं होगा। क्यों? क्योंकि रेजिस्टेंस वेल्डिंग में क्या होता है कि इस प्रकार से दो पॉइंटेड टाइप का इलेक्ट्रोड होता है और बीच में यहाँ पे मटेरियल रख देते हैं और इस मटेरियल के बीच जैसे ही करंट फ्लो कराते हैं यहाँ पे हीट उत्पन्न होने लगता है। तो अगर ये डाइलेक्ट्रिक मटेरियल रहेगा तो यहाँ पे हीट उत्पन्न होगा ही नहीं, क्योंकि करंट नहीं फ्लो होगा। तो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल मतलब इंसुलेटिंग मटेरियल, तो इसलिए यहाँ पे ये नहीं होगा। आगे यहाँ पे है motor used in elevator. Elevator में किस प्रकार के मोटर के यूज किए जाते हैं, वहाँ पे था कि ऑब्जेक्टिव में क्या है, तो स्क्वायरल के जो वहाँ पे है, फिर है कैपेसिटर टाइप का मोटर, तो वो यूज होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि उसका इनिशियल टॉर्क ही बहुत कम होता है। यहाँ पे थ्री फेज इंडक्शन मोटर का टॉर्क जो होगा ज़्यादा, इसके कारण इसका यूज किया जाता है। इसको टॉर्क को भी हम बढ़ा भी सकते हैं। स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर का यूज अगर करेंगे तो रेजिस्टेंस अगर बढ़ाएंगे तो स्टार्टिंग टॉर्क मेरा बढ़ेगा। आगे यहाँ पे है domestic consumer are charged at block rate tariff. ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। डोमेस्टिक डोमेस्टिक कंज्यूमर जैसे ही दिमाग में आता है, यहाँ पे एक ही बात आता है कि सबको एक समान दिया जाता है, मतलब कि फ्लैट रेट के जैसा दिया जाता है, उसको पे चार्ज किया जाता है, लेकिन ऐसा बात नहीं है। मतलब कि यहाँ पे जिस प्रकार से ब्लॉक रेट टैरिफ में होता क्या है कि इस प्रकार से ब्लॉक बने हुए रहते हैं, जैसे मैं यहाँ पे जितना भी 1 kilo watt hour, B kilo watt hour, C kilo watt hour, इस प्रकार से रहते हैं कि अगर 1 किलो वाट आवर से ऊपर अगर बिजली कंज्यूम कोई कर रहा है तो उसके लिए जो यहाँ पे खर्चा पड़ेगा, जैसे मान ले रहे हैं कि यहाँ एक्स रुपया पड़ रहा है, यहाँ वाई रुपया, तो एक्स रुपया यहाँ पे जेड रुपया से यहाँ पे कम होगा, उसी प्रकार ये वाला वाई रुपया इससे कम होगा। तो जिस प्रकार से हम यहाँ पे मतलब कि इलेक्ट्रिकल कंजम्पशन बढ़ा रहे हैं उसके अनुसार रेट यहाँ पे घटते जा रहा है। ये किस लिए किया जाता है कि कंज्यूमर ज़्यादा से ज़्यादा बिजली यूज करे। अब यहाँ पे 11 में यहाँ पे है कि flat rate can be charged on the basis of, flat rate जो चार्ज किया जाता है किस पे किया जाता है, तो यूनिट कंज्यूम्ड, कितना यूनिट बिजली कंज्यूम आप कर रहे हैं उतना ज़्यादा आपको चार्ज किया जाएगा, मतलब उसी के अनुसार चार्ज होता है। अब यहाँ पे आगे है मशीन हैविंग हाई फ्लक्चुएशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि high load fluctuation, load fluctuation किस प्रकार के मशीन में होते हैं, तो लेथ यहाँ पे है, ऑप्शन में है, प्लेनर है, पंचिंग मशीन है, प्रिंटिंग मशीन है। तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन होगा वो पंचिंग मशीन होगा। पंचिंग मशीन में आपका लोड का फ्लक्चुएशन ज़्यादा होता है। लोड फ्लक्चुएशन कभी आपका लोड कम आ गया, कभी ज़्यादा आ गया, कभी है ही नहीं, तो इस प्रकार से इसमें लोड फ्लक्चुएशन ज़्यादा होता है। अब आगे यहाँ पे है, आगे क्या है कि the method of heating used for non conducting material. Non conducting material के लिए जानते ही हैं कि डाइलेक्ट्रिक लॉस होगा, डाइलेक्ट्रिक लॉस होने के कारण डाइलेक्ट्रिक हीटिंग यहाँ पे होगा। अब आगे यहाँ पे है the method of braking that can bring the motor to stand still. Stand still में लाएगा कौन, किस प्रकार के रीजनरेटिव ब्रेकिंग भी हो सकता था और फिर रियोस्टैटिक ब्रेकिंग भी, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में यहाँ पे क्या रहेगा, प्लगिंग, तो ये ऑप्शन सही होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि इस प्रकार का मेरा रोटर रहता है तो इसमें प्लगिंग किस प्रकार से करते हैं, ये वाला वोल्टेज टर्मिनल वहीं से वहीं रहेगा, पॉजिटिव निगेटिव, लेकिन इसको हम यहाँ से जोड़ देते हैं, इसको हम यहाँ से जोड़ देते हैं, इसको हम यहाँ से जोड़ देते हैं, तो ये वाला आपका जो टॉर्क उत्पन्न करेगा वो डायरेक्ट इसके अपोजिट करेगा, मतलब कि निगेटिव यहाँ पे टॉर्क उत्पन्न करेगा, और यही निगेटिव टॉर्क आपका मोटर को स्टैंड स्टील में ला देगा। अब आगे है यहाँ पे 15 में the drive can be used for textile industry. ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान देना है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में किस प्रकार के ड्राइव का यूज किया जाता है, तो इंडक्शन मोटर का यूज किया जाता है। फिर आगे है the drive can be used, ये तो हो गया। Illumination of 1 lumen per metre square, 1 lumen per metre square में जो आपका इल्यूमिनेशन होता है ये तो जानते ही हैं कि लक्स जिसको कहा जाता है, illumination lumen per metre square, उसी को कहा जाता है मीटर कैंडल। फिर आगे है brightness. Brightness is defined as luminous intensity per unit projected area, मतलब कि पर यूनिट प्रोजेक्टेड एरिया में जो भी आपका ल्यूमिनस इंटेंसिटी है उसी को ब्राइटनेस हम लोग कहते हैं। फिर आगे यहाँ पे है कि mercury vapour lamp gives light of greenish blue colour, greenish blue colour mercury vapour lamp light देता है। ये सब इंपॉर्टेंट है, ये सब समझने वाला नहीं है, थोड़ा ध्यान एक बार आप सभी नोट्स को पढ़िएगा तो ये अपने आप ध्यान में आ जाएगा। फिर आगे यहाँ पे है in indirect lighting glare is minimum. Indirect lighting में क्या होता है, इस प्रकार से उसका डायग्राम ही होता है कि 90% से ज़्यादा लाइट ऊपर ही जाता है, जिसके कारण अगर कोई यहाँ पे पर्सन रहेगा यहाँ पे तो उसको लाइट यहाँ पे कम मिलेगा, इसलिए ग्लेयर भी कम होगा। फिर आगे यहाँ पे है the induction the heating method has leading power factor. किस प्रकार के हीटिंग मेथड में लीडिंग पावर फैक्टर होगा, इसमें आप लोग जानते हैं कि डाइलेक्ट्रिक हीटिंग में कैपेसिटर होता है, इस प्रकार से यहाँ पे रेजिस्टेंस लग जाता है, तो ये वाला कैपेसिटर यहाँ पे आने के कारण पावर फैक्टर इसका लीडिंग हो जाएगा। फिर high frequency induction heating is used for, high frequency induction heating का जो यूज किया जाता है वो फेरस के लिए, नॉन फेरस के लिए, दोनों के लिए किया जाता है। मतलब कि इंडक्शन हीटिंग में क्या होता है कि फ्लक्स इस प्रकार से अगर कॉइल है तो इसका फ्लक्स इसमें इंड्यूस होगा, तो यहाँ पे हम कॉइल नहीं ना रख के अगर यहाँ पे हम कोई मटेरियल रख दे जिसको हमको हीट करना है या मेल्ट करना है, तो यही आपका हो गया इंडक्शन हीटिंग। तो यहाँ पे हमको सिर्फ कंडक्टिंग मटेरियल रखना है, चाहे वो फेरस रहे या नॉन फेरस रहे, तो इसलिए यहाँ पे दोनों मटेरियल को ये हीट कर सकता है। फिर आगे है for quick speed reversal the motor preferred is, motor किस प्रकार के प्रीफर होगा, तो आपका डीसी मोटर में आपका क्विक रिवर्सल हो जाता है। यहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ था squirrel cage, induction motor, synchronous motor, तो ये सब नहीं होगा, ये आपका होगा DC motor. So thanks you.